जब भी डेली उनिवर्सटी के स्टूडेंट्स के बीच में आती हूँ प्रिंसिपर साहब, उत्मनी जी, निनुका जी, शुती, मंजरी, सभी लोग मैं जब भी उनिवर्सटी के स्टूडेंट्स के बीच में आती हूँ तो मुझे में अलग ही जोश और उचसाह भड़ जाता है क्योंकि ये जो Delhi University के students है इनके बीश्मे में पिछले लगभग 30 साल से रही हूँ मैं 1993 में Delhi University Students Union की प्रेज़ेंट रही हूँ कॉलिज, कॉलिज घूमी हूँ तब मेरे पास मेरा स्कूटर होता था उस पर जाती थी आज गाड़ी है और तब जब इंटराक्शन होती थी University के students के साथ तब ध्यान आता था कि ये वो students हैं जो कोशिश करते हैं कटिनाईयों से जूशते हैं, लड़ते हैं ना रुकते हैं, ना जुकते हैं, ना तूटते हैं क्योंकि इनका धेवाक्य है कि जो पत्थर चोट लगकर तूट जाता है वो कंकर हो जाता है और जो पत्थर उस चोट को सह जाता है वो शंकर हो जाता है ये ऐसे students हैं जो किसी के महताज नहीं है इनके हाथ में इतना डब है कि ये जो चाहें कर सकते हैं मुझे सुकरात की एक बात ध्यान आती है सुकरात से एक आदमी ने कहा कि आपके पास कितनी knowledge है कितनी information है मुझे विए आपका ध्यान चाहिए मार्ग दिखाईए सुकरात ने कहा चलो सुकरात उस विक्ती को नदी के पास ले गया कहा देखो नदी में क्या है उस विक्ती ने नदी में देखा सुकरात ने उसका सिर पकड़ा और नदी में डुमो दिया तू 45 seconds के बार उसका सिर बाहर निकाला और उसे पुछा क्या चाहिए science तो कहता है जब तुम्हें इतनी ही तड़ ज्ञान की होगी और नौलेज की होगी तब ज्ञान नौलेज सब तुम्हारे पास होगा तो यह वह स्टूडेंस हैं जो कहते हैं कि हम गुड़ पर ही सीमित नहीं होते हमें बेटर और बेस्ट चाहिए मुझे ध्यान आता है क्योंकि जो टॉपिक मुझे दिया है वो है महिला की सुरक्षा मैं केवल घर की ही सुरक्षा की बात नहीं करूगी प्रिंसिप्र साहब मैं घर की बाहर की सुरक्षा की बात करूगी कि जो बेहन मेरी यहां से कॉलिज से बाहर जाती है और जिन्दगी के आखरी पड़ाव तक क्या-क्या चालंज़ आते होंगे, जो हमने भी फेस किये हैं, टीचर्स आपने भी फेस किये हैं, ये स्टूरेंट्स भी फेस करते हैं, और कैसे उनका सामना किया जा सकता है, अब वकील हूँ, वकील के पास भी खुशी-खुशी तो कोई ऐसा नहीं कहता है, चलो आज शादी है, वकील के पास, चलो घरने, बच्चा पैदा हुआ है, वकील के पास, I am so happy, just go to a lawyer, कोई नहीं आता, जो दुखी होता है, जो लुटा-पिटा होता है, जो थक हार चुका होता है, उपर भगान और नीचे, वकील होता है, वो हमार पास, तो समाज में जितना दुख है, वो सम हमारी जोली में देखर जाते है, तो इसलिए मैं आपको सची घटना बताऊंगी, सुनीता की, वो सुनीता, दिली निवर्स्टी के कॉलिज में प्रती थी, 12 के बाद जब कॉलिज गई, स्टाडीज में अची थी, म्यूजिक में अची थी, डिबेट में अची थी, धिये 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 करके कॉलिज की वो head girl बन गई, head girl बन गई, उसको दिखा कि कॉलिज में सब कुछ बराबर ही तो है, यहां तो कोई अंतर नहीं है, लड़के भी वोई है, लड़की भी वोई है, बराबर ही है, right to equality है, freedom है, dignity है, कोई discrimination नहीं है, लेकिन एक दिन जब कॉलिज से बहार आई, और सामने जो चाई की दुकान थी, उससे उसने left मोडा, कि मैं अब घर जाओ, वहां पर light कम थी, उसकी दो सहीलियां उसके साम थी, वहां कुछ लोगों ने उस पर फक्तियां कसी, commence पास किये, लेकिन हिंदू स्वानी की थी, मा ने क्या सिखाया था, एक चुप, सौ, सुख, चुप रही, वापस चले गईगा, अगरे दिन, फिर वही हुआ, अब उन लड़कों की जो ज्याक्ति थी, वो बढ़ ही थी, उन्होंने उस पर और comments पास करना शुरू किया, और उसको परिशान करने के लिए उसका पीछा करना शुरू किया, अब वो बहुत परिशान लेकिन मा ने सिखाया है, एक चुप, सौ, सुख, इसलिए चुपचा चले गई, तीस से दिन, जब उसका दुपटा खीचा गया, उससे रहा नहीं गया, उसने का, मा तुम्हारी सीख, तुम्हारे साथ, उसने फोन किया अपनी सहेली को, अपराजिता को, जो लॉयर है, वकील है, और का, अपराजिता, प्लीज हेल्प मी, मैं क्या करूं, अपराजिता ने का, सौ नमबर पे कॉल कर, सौ नमबर पे कॉल करेगी, जो भी कहेगी, वो वहाँ पर रिकॉर्ड होता है, कल को आपको पच्चा मिल सकता पहुझा हैं कि आपने क्या शिकात की है. उसे सौ नमबर पर कौल किया. PC-र की वेन आई. वो लोग भाग गए हैं. नेसे फिल उसे देखा वो खड़े हैं. सौ नमबर पर कौल किया. पुलिस की वेन आई. फिर वो लोग भाग गए. धर्ड ने उन लोगों ने अपना रास्ता बदल लिया और ये जिस और रास्ते से जा रही थी पीछे से जाकर उसको फिर से परिशान करके धखा दिला अब उसने कहां मैंने इंबरदाश कर सकते मैंने ये सीख नहीं ली ना अन्याई करूँगी और ना अन्याई को सहनूँगी उसने कहां अपराजिता बता क्या करूँ अपराजिता कहती है पार्स के मौरिस नगर के पुलिस टेशन में जा वहां गई सुनी था मौरिस नगर के पुलिस टेशन में वहां इस्टचो साहब as usual round पर गए हुए थे duty officer था वहाँ पर इसने कहा अब क्या करूँ complain दे उसे complain दी क्या madam ये क्या complain ये थोड़ा पहुत चलता रहता है university में लड़की ओव ये भी complaints दोगे कल आना इस्टचो साहब आएंगे तो जो typical police का रवया रहता है हम सब जानते हैं और तब उसने अप्राजिता को phone किया अब क्या करूँ अप्राजिता ने कहा 100 number पे call कर यहां के DCP का number ले mobile number ले सब को मिलता है DCP को call कर उसको बता ऐसे ऐसे मेरी complaint पुलिस नहीं ले रही है कॉल किया DCP ने अपनी पुलिसिया भाशा में वहां उपस्तित पुलिस वाले को समझाया पांच मिनट में ऐसे चोके हुई गुलवाया उसकी complaint लौज हुई और क्योंकि उस आदमी ने उसको चुआ था ठका दिया था इसलिए F.I.R. लौज हुई और फिर पुलिस उसके साथ गए उन लोगों को धर्द बूचा उसके बाद उसको छेडने का किसी ने जुरत नहीं की अगले तीन साल तक अब वो अपने कॉलिज की हिरोईन हो गई, स्टार हो गई, अपने ही नहीं आसपास के कैंपस के जितने भी कॉलिजिस थे, किसी लर्की को कोई दिक्कत होती तो वो पुलिस के पास नहीं जाते, वो सुनीता के पास आते सुनीता ये प्रॉब्लम है और जब ये सुनीता उनकी प्रॉब्लम लेकर पुलिस केशन जाती वो पुलिस वाला अपने आप ही एसेचों को फोन करता सर जी सुनीता जी आई है वो तुरंट आता और एक्षन लेता जब आप अपने लिए ही नहीं अपने समाज के लिए अपने लोग के लिए खड़े होते हो तब आप स्टार बनते हो आपको कोई election लड़ने की भी जरुरत नहीं होती अप्राजिता कोलेश खतम हुआ सुनीता का उसके बाद उसको इत नौकरी करनी थी कभी घर में छोटे भाई बहन थे पिताजी के पास इतना पैसा नहीं था उससे एक साउथ कैंपस एक कॉलेश में नौकरी ली administration में वहां पर जो administrative officer थे वो extension पर चल रहे थे retirement के बाद वो लपा साथ बासत साल के आसपस 63 साल के आसपस के थे अब वो जिस प्रकार से कुछ बुरे लोग होते हैं उसरा के लोग थे अब यह पैठी अपना काम करी होती इसको बोलते हैं तू लड़कों से बात क्यों करती हैं तू मेरे साथ लंच क्यों नहीं करती हैं तू मेक अप करके क्यों नहीं आती हैं रात रात को message कर रहे हैं कहन वो अपने लिजी खड़ी होती थी, अपने समाज के लिए भी खड़ी होती थी। उसने तुरल्त अप्राईश्ता को फोन क्या अप्राईश्ता, what next? उसने कहा हर कॉलिज में, हर इंस्टिट्यूशन में, हर बिल प्लेस में जहां 10 या 10 से जारा लोग होते हैं, वहा इसे पर से बात की हमारे हाँ पर internal complaints committee है नहीं थी है नहीं थी उस college में तो आनल फानल में वो internal complaints committee रातो और रात बनाई गई उसने अपनी complaint दी अपने witnesses दे अपने documents दे दूसी साइड से भी दी गए ultimately ए प्रूव हुआ की harassment हुई है उस वेक्ती ने वो यहां भी नहीं दबी यहां भी नहीं जोगी क्योंकि वो किवल कंकर बनकर नहीं रहना चाहती थी वो शंकर की शक्ती को लेना चाहती थी कॉलेज जाते आते उसको एक लड़के ने देखा देखने में अच्छी लगती थी लड़के ने proposal दिया, उसने का मेरे पेरेंट से बात करो, तो जब पेरेंट के आपस में बात हुई, सुनी ताकी शादी हो गई, शादी होई लड़के वाले रहते थे जोरबाग में, जोरबाग में बड़ी सी कोठी, कहते हैं हमें कुछ नहीं चाहिए, हमाएं पाद कोठी है भगवान का दिया हुआ सब कुछ है लेकिन आने वाले महमालों का स्वागत ठीक से कर दीजेगा शादी हो गई शादी होने के बाद एक बच्ची भी हो गई लेकिन कभी कभी वो तारी जो पड़ते हैं न अरे गाड़ी तो दे दे मेटी को ही तो दे कुछ ज़री तो दे दे तरारी हार कुछ तो लेकिन वो इग्नोर करती गई क्योंकि पती अच्छा था बच्ची उसके पास थी घर में थी सब ठीथा था नौकरी भी उसने छोड़ थी पती ने कहता सब कुछ ते पास है तुझे नौकरी क्या करते एसा होता था जोकिक खै लेकिन जब लड़की साथ साल की हो तब एग्न पती आए इस अच्छी घरता है उन्होंने कहा मुझे प्रेणा से प्यार हो गया है तु अपने घर वापस जाव तु अपने घर वापस जाव एसे भी तु मोटी है देख ले बच्ची में ही लगी रेती है मुझे हाई सुसाइटी में मूव करना है इसलिए मैं तुझे दिवोर्स तूँगा तुझे जो पैसा चाहिए पैसा ले तुछोड़ मैं पेरना से शादी करूँ इसने का मैं कहां जाओंगे में पास एक छोटी बच्ची है मेरी शादी हो चुकी है उसने का तुझे मैं एक हफ़ते का टाइम देता हूँ लीव माई हाउस उसको ध्यान नहीं आया क्या करूँ तुरंत अपराजिता को फोन मिलाया अपराजिता ने दो दिन के अंदर डिमेस्टिक वालिंस का केस फाइल किया यहीं पर साकेत कोट में जो मेट्रोपोर्टन माजिस्ट्रेट के आगे लगा और फर्स डे पर जो ओर्डर मिले अपराजिता ने दिलवाए सुनीता को रेजिंस ओर शी कैनार बी थोन आउट अप दा हाउस नमबर वान मेंटिनेंस ओर दस हजार उपे बच्ची को पंदा हजार उपे सुनीता को मिलेंगे तीसरा कसडी ओर बच्ची को मां से अलब कोई नहीं कर सकता चौथा रेस्ट्रेंट ओर कि जहां यह रहती है वहाँ जाकर कोई भी इलोज मेंसे महाँ पर ना धंका सकता है ना उसके साथ कुरूरता कर सकता है और पांचवां प्रोटेक्शन ओफिसर अपॉइंट हुई जो 24 घंटे इसके लिए अवेलिबल है जब इसको प्रॉब्लम हो, कॉल करेगी वो तुरल घर पर आ जाएगी उसके बाद तो प्रेणा ने उसके पती को छोड़ दिया और आज सुनीता अपने पती के साथ और बच्ची के साथ आराम से रह रही है इसलिए मैं कहना चाहूंगी लो एक ऐसा ब्रहमास्त्र है जिससे आप अपने को बचा सकते हैं और समाज का भला भी कर सकते हैं हाँ, ये ब्रहमास्त्र अगर रावण के हाथ में आ जाए या उस प्रवृति के लोगों के हाथ में आ जाए तो इसका मिस्यूज भी उतना ही होता है लेकिन अपने जीवन से सुनीता ने दिखा दिया कि जिन्दगी तो अपने दंपर ही जी जाती है कि जिन्दगी तो अपने दंपर ही जी जाती है दूसरों के कंदों पर तो जनाजे ही उठा रहे सुनीता को मालुम था कि महिला होने के नाते जो challenges है, चुनौतियां हैं, वो तो बच्पन से ही शुरू हो जाती है, शायद महिला के लिए जन्म लेना ही चुनौती है, जब हवाग उपर से हजार लड़के बेचता है, हजार लड़किया बेचती है, तो हजार लड़कों का तो safely delivered, sign हो जाता है, वो लड़किया 930, 940, 950 पहुं जाती है, वो पचास लड़किया बाकी की कहां जाती है, शारू के लिए जन्म लेना ही चुनौती है, उसके बाद जब धोल वाले से कह दिया जाता है, अरे भईया तो धोल बजा रहा है, लड़की पैदा हुई, यहां तो अपना धोल बज़ तो उस लड़की के लिए जन्म लेने के बाद मुर्स कुराना भी एक चुनौती है, उसके बाद शिक्षा लेना, स्कूल जाना, घर में रहेंगे, कहां चोटे बच्चों को संभालेगी, कहां बहर जाएगी, फिर कॉलिज में जाएगी तो उसे पहले सब्जेक्स कॉन से ल इसलिए चूज सब्जिक्स विमिन लाइक, कॉलिज आएगे, कोईट कॉलिज जा रहे है, नाम खराब करेगी इच्चा, गर्स कॉलिज जाएगी, इतने बज़े जाएगी, लड़कियों लड़कियों समयें, गुरूप के अंदर, क्यों, पिक्चा जाना है, भाई को साथ जाएगे, हर कदब पर, कॉलिज जाना एक चुनौती, कॉलिज में, क्लास में जाना एक चुनौती, वहां से वापस आना एक चुनौती, और वहां कभी कोई छेर दे, तो माबाब को कहना एक चुनौती, वहना कॉलिज जाना बंद कर दिया जाएगा, कल को नोकरी पे जाए तो अग्लास सीलिंग रहती है अच्छा शरीफ बॉर्स मिलना एक चुनौटी और जब शादी हो उसके बार तो शादी वारत नई नवेली दुलहन की देहलीज पर जब आकर बराद रुपती और कहती है स्विफ डिजायर नहीं हमें तो हॉन्डा सिटी कार्ट चार तो अगले 20 साल तक उस तारे के साथ रहना एक चुनौटी की हॉन्डा सिटी दर्वाजे पर खड़ी थी इस स्विफ डिजायर के साथ काम चलाना पड़ रहा है और उसके बाद जब बच्चे हो जाएं और बच्चे बिए दer बड़े होकर देखते ये हमारी मां है ये हमारी शक्ती है ये हमारी ग्यान दाई मी है उसके सामने जब घर में कहा जाता है important बात चल रही है property की बात चल रही है जगड़ाई क्यों ना चल रहा हूँ नेने लेना है property की बात है तुझा माँ को कहा जा जा चाए बना जा kitchen में जा तू तो बच्चा देखता है कि ये मेरी माँ जो मेरी गानदाइनी है इसमें समझ कम है इसमें दिमाग कम है इसलिए इसको कहा जाता है जा kitchen में जा यह important बात चल रही है तो अपने ही बच्चों के सामने सम्मान के साथ जीना ही एक चुनादी है और इस इन सब चुनादियों से जो पार पाकर मेरी देहने यहां बैची हैं यहां बैची हैं और सामने बैठी हैं इसलिए मैं ने कहा मैं उन सभी का नमन करती हूँ वनन करती हूँ मैं सभी का अभिदंदर आखिर मैं दो तिन उधारन जोड़ी जिन से मैं बहुत प्रभावित हुए मुझे बच्पन से था कि मुझे कुछ करना है ताया जी, चाचा जी, तिता जी सब बैठे हाँ I'm sorry बट जो सच बात है मैं कहूँगी उने कहा मॉनिका तीचर बन जा ये लेक्टर बन जा दो बजे घर से बापर्स आजाए करेगी बच्चे भी संभा लेगी, घर भी संभा लेगी मैं लॉयर बनना चाहती थे पुर्कुल, अरे राग के आठ बजे आएगी कौन सा आगनी कौन शादी करेगा तेरे साथ करको बच्चों का क्या होगा घर को कैसे देखेगी कर-कर-कर-कर-कर-कर-कर पर जो सपना देखा था उस सपना तो कुछ और था तो इसलिए आज घर भी ठीक है परिवार भी ठीक है बच्चे भी ठीक है करियर भी ठीक है तो जब आप अपने पैशन को अपना प्रोफेशन बनाते हो तब स्काइज दा लिमिट तो यॉर सक्सेस इसलिए तुबेका रंजी ने कहा सपना देखो बड़ा सपना देखो सपना ये मद देखो कि बड़ी होकर हम कहीं बैंक में 20,000 की नौकरी करेंगे सपना ये मद देखो बड़ी होकर ऑफिस पे चले जाएं कि 9 to 5 जॉब करेंगे पेंशन मिल जाएगा, DA मिल जाएगा सब बड़ी आ होगा सपना ये मद देखो राजकुमार आकर हमसे शादी कर लेगा and everything goes well आजकर पिक्चर में बन रही है कि शादी के बाद भी क्या रहता है सपना देखो बड़ा देखो हम लोगों की एक दोस्त है संतोष यादव संतोष यादव उने सपना देखा आप उनको देखेंगे वो उपर से विचे तक घूगत में रहती है वो मोडिवेशन स्पीकर है पूरी इंडिया में जाती है उन्हें सपना देखा मैं माउंट एवरिस चड़ूंगी वो दो बार माउंट एवरिस चड़ गई ऐसा सपना हुआ देखा सपना देखो तो ये देखो कि मैं RBI का गवर्नर बनूंगा या बनूंगी और हर पांसो और दो हदार के नोट पर मेरे सिगनेचर्स होंगे सपना तो बढ़ा देखा और बहुत अच्छी लाइब परसों किसी ने मुझे पूछी किसने कहा Are you interested in achieving or are you committed to achieving कि मन करता है अहे बहां तक पहां जाएं पर एक कदम भी कौन चलेगा कोई और हमारी लिए चले एसा रहता है हमारी दोस्त बहुत मूटी है मैंने कहा कि इस भावे कुछ किया करो ना बंदे रख रख रखे तो इसलिए जब सपना देखो तो सोते जाते उस्ते बैठते खाते पीते के वर उसी के बारे में सोचो चोपिस घंटे आप और आपका सपना एक हो जाए तो वो ओम शांती ओम का डायलोग चरी तार्थ होगा कि जब आप किसी चीज़ को दिल और जान से चाहते हो तो सारी कायना आपको उससे मिलाने की सानिश करते अब लाइफ बन मिशिन एक डरो मत आजकल हुमारा बेटा ओ जो छोटेवाला है 278-5 मैं है ओ डरा हुआ है प्रीवर्ट से पहले के यूनिट टेस्ट है इस ही में जान निकली हुई है प्री बोड्ट से पहले के यूनिट टेस्ट हम में डर के रहते 있나 गावी में नंबर कितने आएंगे। और इसमें बिश्च मिलेगा क्या। अटेंदिंस पूरी नहीं है। प्राक्सी ना कबूल हुई तो क्या होगा। सेकिंड एर थर्ड एर के बाद एमे करेंगे, मेसी करेंगे या नौकली करेंगे। कहां जाएंगे। नेट क्लियर होगा के नहीं होगा, JNF बढ़ाया जाएगा के नहीं जाएगा, कितना डरडर के जीते हैं, वो देखो, एक स्वामी विवेका निल, गुलाम देश के गुलाम नागरिक ट्रेन में जा रहे थे, अब ट्रेन में साथ उनके एक अंग्रेज ऑफिसर बेथा हुआ अंग्रेज ऑफिसर को लगा रहे, ये गुलाम देश का नावरिक भगवाद पहने हुए, मेरे सामने फर्स क्लास में कैसे देखा है, तो अंग्रेज ऑफिसर ने देखा, विवेका नंजी की आंख लगी हुई थी, उसने उनके जूते उठाए और खिड़की से बाहर फिट पहेंग दिया, तो थोड़ी दिर के बाद उठ जागा, उसने नीचे देखा, उपर देखा दाए, देखा पाए, खोट तो था ही नहीं, कोट होना भी नहीं था, तो उसने पूचा, है, वेर इस माइ कोट, वेका नंजी ने बहत ही शारीनता से जवाग दिया, येर कोट हैस शारीन पाद से बहत ही चाहना है, वेर इसमा ने तो बिल्भीक ता, इतने ने ने बहत ही तो उसके बात, एक और बात में कहना चाहोंगे, वेल कार्कर अपर आप जाए, आप जाए, जाल टेख पा, तेलका का मालिक, इतना बड़ा इंपायर का एक बॉस एक इंसिडेंट ल पूरी सल्तनत ताश के पत्तों की तरह गए एक गलती के लोगों कहते हैं एक तो गलती की थी यहां हजार अच्छे काम करोगे कोई सराहे न सराहे एक गलती होगी उसके दिया आपको प्राश्चित करना पड़ेगा सजा मिलेगी तो विरेकरन जी गए शिकागों में धर्म जब में भाग लेने के लिए अब वहां उनसे हमसे भी चीजें गुम जाती है अकसर गुम जाती है घर की चावियां मा केती है गैस बंद कर देना दूद उबलने के बाद ही गैस बंद होती है तो वेकरन जी से वहां पर पर मिशन लेटर खो गया जो उनका रिकमेंडेशन वहां पर पार्क में एक बेंच पर सो रहे थे भगवा पहना वहां पर आया उस लेडी ने देखा वेकरन जी को जौग करते हुए आया उनने कहा अपने हजबंड से लुक अगली ही लुक्स वेकरन जी ने कहा उठकर कहा शालिंता से कहा खड़े हो कर कहा sister in your country America it is the tailor that makes a man but in my country India it is the character that makes a man तीसरा CID देखते हो CID में वो क्या कहते है एक के finger prints दूसरे से match सब अलग अलग है तो comparison क्यों करते हो आपस में हमारे श्वालिक में एक मेरी दोस्त रहती है महिला रहती है जब मेरे बेटे के 12 में 94 परसंट आए मैं तो बड़ी खुश थी में 70 परसंट किये थे उसके 94 आगए मैं तो इसको कहा नीचे ऊपर वाले के marks देख ले कहीं किसी और के ना हो सकता है प्रतीशत में मैं खुश थी लेकिन उसके 94 आगए तो मैंने शान को घर में पाटी रखी तो घर से पहार निकली को समा लेने के लिए तो सामने मुझे सुदीता लिग सुदीता जो मही दोस्त है बहुत परिशाद डिप्रेशन में अपनी बेटी के साथ चकर लगा रही थी उसकी बेटी खूब पढ़ती थी तो उसमें मैंने का सुदीता अरे क्या हुआ बेटी कितने मांक साए मौने का डों टास्क मुझे को लगा ये उल्टा ही हो गया होग मैंने का तो परिशान क्यों है इसके सहेली के 97.6 परसेंट आ गए है इसलिए परिशान हूँ याने परिशाने भी सब्जेक्टिव है अब्जेक्टिव नहीं है कि मेरे कितने आया और साथ वारे कितने आ गए हाँ देखिए मरे जा रहे हैं हिंदू में अडमिशन नहीं हुआ हाए तो जीवन की साथ ठकता खतन हो गई है तो अडमिशन हो भी चुका उसके बाद भी कितने लोगों ने क्या-क्या कर लिया ये भी देखने किया विशकता है इसलिए no comparison with anybody और आखिर में जब सपना देख देखते हो तो ऐसा देखो जो सर्वे भवन्तु सुखिना का सपना हो जो अपने जीवन में खुशाली लाए अपने परिवार के जीवन को सुखमे करे इस समाज को करे और राश्ट को करे तो कि सपना तो जेन्यू के कुछ दिख भ्रमित लोगों ने भी देखा था बारत तेरे टुकड़े हो भारत की बर्बादी तक जंग रहेगी अवजल हम शर्मिंदा है पूरा देशिक का शर्मिंदा है आज इन पे F.I.R.S. दौज हो गई है ट्राइल चल रहा है जिल के चकर लगा रहे हैं कोट के चकर लगा रहे हैं घर वालों का नाम खराब हुआ है समाज ने वहिशकार कर दिया है देश ने लालते दी हैं तो ऐसे लोगों से मैं कहना चाहूंगी कि लड़ना है तो मिलके लड़ो भूक से जो भूक सारे देश को है खा रही है लड़ना है तो लड़ो जाती पाती से जो फूट है हमारे घर जला रही है खेरना ही खून से तो आओ फिर ये सीमा देश की तुहें बुला रही अब मेंसे एक लड़की ने हंसाच कॉलिज के बार का मैं रहाते हैं तो आप बढ़ी अच्छी करते हो पर में अकेली क्या कर सकते हूं मैं तो अकेली हूं कोई मेरे साथ है नहीं है मैं क्या करूँ उस पर तुइटर यूज़ करके Facebook यूज़ करके Snapchat, Instagram, WhatsApp यूज़ करके निर्भया पर पूरा Criminal Law चेंज कर दिया पूरा आपने कानून बदल दिया था इसी ब्रह्मास्त जो 6-7 इंच का है Mobile phone इसमें social media में जाकर आप लोगोंने triple तलाव जैसी बिमारी को इस देश से सदा के लिए खताम कर दिया है इसलिए आपके हाथ में तो देश का भविश्य है और क्रांती है क्या वो? क्या डिवेट थी अभी वो? रिपाब्लिक पर? Fire Cracker Debate 4 दीज अगो उसना को कह रहा था So what if the Crackers are banned? पोल हो गया रेनुका जी और पोल कहता है अरना गो स्वामित तुम गलत पोल रहे हो इमेजेटरी शो में स्टैंड चेंज किया काओ इस दैंड शुद नाट बी देश इसलिए आप लोग ते करते हैं कि देश की हेडलाइन क्या होगी आप ते करते हैं शाम को डिबेट क्या होगी और इनकी हेडलाइन क्या होगी और गवर्मेंट की पॉलिसी क्या होगी सब आप लोग ते करते हैं पर ते कैसे करेंगे फोरवडिड मेसेज़स करके नहीं दो तरह के लोग इस भारत में हैं एक है ब्रेक इंडिया ग्रुप एक है मेक इंडिया ग्रुप जो ब्रेक इंडिया ग्रुप है वो कहता है आपने वर्सिस आलत वो कहता है ब्रावर वर्सिस दरत वो कहता है आपने वर्सिस दरत वो भेद की बात करता है जहां दराव है वहाँ खाई की बात करता है कोशिश करता है ये देश टूट जाए आप हैं Make India Brigade आप लोग कोशिश करते हैं जहां अंधरार हैं उसको हम पाड़ दे जहां खाई है उसको हम कम कर दे हम देश में स्नेही की बात करें सामनजस्थे की बात करें प्यार की बात करें, जिसके लिए पढ़ना अवश्चक है, कोई भी टॉपिक आपके पास आता है, आप इस ब्रह्मास्त का इस्तमाल करें, उस पर आप बिगी पीडिया में जाएं, नॉर्मले आपको अच्छी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, उसको पढ़ें, उसको एनलाइ के तहत आएगा, इंडियन पीनल कोड के तहत आएगा, पर समाप्त करते हो, यही कहूंगी, कि मुझे एक उदार बहुत अच्छा लगता है, इस पूरे 125 करोड के देश में, मैं अपने आपको कहां पाती हूं, या अपने आपको कहां पा सकते हैं, जब राम से तु बन रहा लोगों ने का पगला गई हो, क्या कर गई हो, उसने का यहां तो इतने बोड़े बोड़े युद्धा मौझूद हैं, मैं तो अपना छोटा सा गिलहरी प्रयास कर रही हूं, इसलिए भारत के इस यग्ये में अपना अपना गिलहरी प्रयास जारी रखिए, आप अकेले नह हैं, जहां खड़े हैं, जितना कर सकते हैं, जितनी सामरते हैं, अपने दोस्ते बात कीजिए, अपने रेल्टिव से बात कीजिए, अपने घर में बच्चों से बात कीजिए, बड़ों से बात कीजिए, जोद से जोद जगाते रहें, इसलिए आज मैंने सूरे से बस ज़रा यूहीं कहा आपके समराज्य में इतना धेरा क्यों रहा तम तमा के वो दारा मैं अकेला क्या करूं तुम बेफिक्रों के लिए मैं भला कब तक लड़ू आकाश की आरादना के चक्रों में मत पड़ो संग्राम यह घंखोर है कुछ मैं लड़ू कुछ तुम लड़ू